गुरुर् ब्रम्हा, गुरुर् विष्णुहु, गुरुदेवो महेश्वरह, गुरु साक्षात्परब्रम्ह, तस्मै श्री गुरवे नमहौ। अज्ञानति मिरांधस्य, ज्ञानांजनशलाकया, चक्षुरुन्मीलितम्येन, तस्मै श्री गुरवे नमहौ। चतुरशीत्युत्तर, अश्टादश, शततमवर्शस्य, अक्टोबर्मासस्य, पंचमह दिनांकह। आश्वयुजकृष्णप्रतिपत्य, भानुवासरह, दक्षिनेश्वरे, हाजरादिभिस्साकं। परमहंसह, मध्यान्ह भोजनानंतरम, स्वप्रकोष्ठे, उपविष्टहा अस्ति। तस्य समीपे एव, स्थंडिले, मास्तरह, उपविष्टहा अस्ति। हाजरा, जेश्ठकालिही, बाबुरामह, रामलालह, मुखर्जि बंधुहु हरिही, इत्यादिशु, केचन स्थिताह संति, केचन उपविष्टाह संति। परमहं सह, हाजराम, अहं केचव सेनस्य पस्मिन ग्रिहे, नवीन सेनस्य ग्रिहे, ह्यह सम्यक भोजनम कृतवान, तत्र भृषं भक्त्या भोजनम परिवेशितं। जेश्ठ कालिही, कस्मिस्चित कार्यालये, कार्यम करो तिस्म, परमहं से तस्य महती भक्तिही, परमहं सस्य दर्शनार्थम, सह तदा तदा आगच्छती। जेश्ठ कालिही, हाजराम, त्वम सर्वदा जनानाम परीक्षाम कुर्वन्ये वभवसी, त्वम किमर्थम तावतीम परनिंदाम करोशी, हाजरा, यद्यत द्वक्तव्यमिती ममा भासते, तत्सर्वं अहं अस्य परमहं सस्य सम्मुखे एव वदामिकिला, श्री रामक्रिष्णह, तत्तू सत्यम, हाजरा, तत्त्व ज्ञानम इत्यस्य विवरणम यच्छन्नस्ति, हाजरा, चतुर्विम्षति तत्त्वानी संतिकिल, तेशाम ज्ञानमेव तत्त्व ज्ञानम, कश्चन भक्तह, चतुर्विम्षति तत्त्त्वानी कानि-कानि, हाजरा, पंच भूतानी, शड्रिपवः, पंच ज्ञानेंद्रियानी, पंच कर्मेंद्रियानी, इत्यादीनी, आस्तरह, हसन, परमहम्सम, येशह, कामक्रोधादीन, शड्रिपून, चतुर्विम्षति तत्त्वानाम, अंगानी इतिवदति, तत्वा-ज्ञानं, परमहम्सह, हसन, पश्यत, यूयमेवपश्यत, तस्य tasग्ज्ञान व्याख्यानं, तत्वा-ज्ञानं इत्युक्थे आत्म ज्ञानं, तत्द इत्युक्थे परमाट्मा, ट्वम् इत्युक्ते जीवात्मा जीवात्म परमात्मनोहो भेदहा नास्ती इति ज्ञानम् यद्भवति तत पत्वज्ञानम् कतिपय निमेशाना मनंतरं हाजरा प्रकोष्ठा दुत्थाय गत्वा वरंडे उपविष्टवान परमहं सह मास्तरादीन सह वृथावादं करोती अस्मिन्क्षणे सह अवगच्छतिचे दपी अनन्तरक्षणे सह पूर्ववदेवभवति ब्रुहन्मीनह सूत्रं प्रसभं आकर्षति यति तत दृष्टवा बडिशं यह स्थापितवानस्ति सह सूत्रं सिथिलयति तथा न करोती चेत सूत्रं तृट्यति अथवा बडिशक्ग्रहीता जलंप्रति आक्रिष्टहा भवति अतह एव अहं तम अधिकं किमपिन वदामी मास्तरं ब्राम्हन शरीरं नास्ति चेत मुक्तिही न लभ्यते इति हाजरावदति अहं अवदं ततकतं भक्तिद्वारा अपि मुक्तिम प्राप्तम शक्यते व्याधपुत्री शबरी रूहिदासह इत्यादयह भक्तिद्वारा अव मुक्तिम प्राप्तवंतह इति निश्काम भक्तिही श्रेष्ठतमा इति अहं उक्तवान हाजरा मम एतस्य वचनस्य विरोधं कृतवान शुद्ध भक्त्याम कापि कामना न भवति अत्र यूयं किमपी याचितुम न आगच्छत किंटु माम द्रस्टुम मम वचनानी श्रोतुम यूयं आगच्छत किमपी नावश्यकम चेदपी प्रीतिही क्रियते यत। तस्य नाम अहेतुक भक्तिही शुद्ध भक्तिही इति प्रहलादे एशा भक्तिही आसीद। सहा राज्यम्वा अईश्वर्यम्वा न इस्टवान। सहा केवलं हरिम् एव इस्टवान। इस्टवान।